मैं विश्वजीत कुमार आप लोगों का नॉलेज मॉल में स्वागत करता हूं। चलिए आज टेन क्वेश्चन का सेट्स बनाते हैं। क्या कह रहा है, आठ पुरुष ओके या सत्रह महिलाएं किसी घर को तैंतीस दिनों में बना सकते हैं। इसका मतलब क्या हो जाएगा, आठ मैन is equals to होगा सत्रह वुमेन। तो यहाँ से मैन बाय वुमेन का रेशियो आ जाएगा हमारे पास सेवनटीन बाय एट। ठीक है, तो बोल रहे हैं कि तो बारह पुरुष तथा चौबीस महिलाएं, इसका मतलब क्या हो जाएगा, बारह पुरुष या फिर चौबीस महिलाएं, ठीक है, इस तरह के तीन घरों को कितने दिनों में रंगेगी। ठीक है, तो बारह पुरुष तीन महिलाएं हैं, तो मान लेते हैं कि ये इस तरह के तीन घरों को तो टाइम वर्क से डिवाइड होता है, कितने दिनों में रंगेंगे, एक्स दिनों में रंगेंगे। तो ये जो कैपेसिटी है, ये कैपेसिटी किसके बराबर हो जाएगा आपका, चूंकि आठ पुरुष कितना दिन में बनाता है, थर्टी थ्री दिनों में, तो क्या हो जाएगा eight man into thirty three by कितना घर बना रहा है, तो बाय वन। ठीक है, अब देखिए इससे तीन कॉमन निकाल लें तो तीन तीन कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा आपका four man plus eight women into x is equal to क्या हो जाएगा eight into man, that means eight man है, इंटू मैन ना समझे आप तो एट मैन ही लिख सकते हैं इसको, एट मैन इंटू थर्टी थ्री। अब जब सॉल्व करेंगे, एक्स का जब वैल्यू निकालेंगे तब हम लोग क्या करेंगे, मैन इक्वल्स टू कितना है सत्रह, तो मैन की जगह रख देंगे सत्रह, तो ये हो जाएगा फोर इंटू सत्रह कितना हो जाएगा सिक्सटी एट, प्लस वुमेन की जगह क्या रख देंगे एट, तो क्या हो जाएगा eight into eight sixty four into x is equals to eight, फिर मैन की जगह कितना जाएगा सेवनटीन इंटू थर्टी थ्री। अब यहाँ से x का वैल्यू निकाल लेते हैं, तो x क्या हो जाएगा eight into seventeen into thirty three by क्या हो जाएगा आठ चार बारह <coughs> छः छः बारह एक तेरह, ठीक है, इलेवन वन जा इलेवन टू जा इलेवन थ्री जा, ठीक है, फिर हो जाएगा आपका थ्री फोर जा अब फोर टू जा, कितना हो गया थर्टी फोर डेज, तो आंसर हो जाएगा आपका ए। फिर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, बोल रहा है कि दो वृत्त के क्षेत्रफल का अनुपात फोर इस टू सेवन है, ओके, तो त्रिज्याओं का अनुपात ज्ञात करें। तो याद रखिएगा अगर क्षेत्रफल का अनुपात फोर इस टू सेवन है तो इसके रेडियस का जो रेशियो होता है ये डायरेक्ट इसका रूट होगा, root four is to root seven, तो क्या हो जाएगा two is to root seven, तो आंसर हो जाएगा हमारा सी। ठीक है, फिर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कर रहा है, पचहत्तर मीटर लंबी रेलगाड़ी जो 20 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है, एक प्लेटफॉर्म पर खड़े व्यक्ति को पार करने में कितना समय लेगी। तो याद रखिएगा जब कोई रेलगाड़ी किसी व्यक्ति को पार करता है तो वो अपने गाड़ी के लंबाई के बराबर डिस्टेंस तय करता है। तो गाड़ी का लंबाई कितना हो गया पचहत्तर, तो क्या हो जाएगा पचहत्तर बटे वेलोसिटी, वेलोसिटी क्या है बीस किलोमीटर पर आवर, तो मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए फाइव बाय एटीन से क्या कर देंगे इसको मल्टीप्लाई कर देंगे यहीं पर, तो यहीं सॉल्व कर दीजिए आप, क्या हो जाएगा फिफ्टीन टाइम्स में ठीक है, और फिर हो जाएगा आपका फाइव फोर ज़ा फाइव थ्री ज़ा, ठीक है, तो कितना हो जाएगा three into eighteen by four, फिर ये कट जाएगा आपका टू टू ज़ा टू नाइन ज़ा, that means twenty seven by two, तो क्या हो जाएगा thirteen point five second. Okay, four, एक दुकानदार प्लास्टिक के सभी खिलौनों पर पंद्रह परसेंट छूट देता है, ठीक है, वह उन ग्राहकों को चार परसेंट की छूट देता है जो नगद भुगतान करता है, ठीक है। किसी 200 के खिलौने के लिए एक ग्राहक को कितनी नगद राशि देनी होगी, तो 200 के खिलौने की बात कर रहा है, ठीक है, तो 200 रुपये के खिलौने की बात करें तो पहले 15 परसेंट का छूट दे रहा है तो कितना लगेगा उसको पचासी परसेंट, फिर देखिए चार परसेंट की और छूट दे रहा है तो क्या हो जाएगा नाइन्टी सिक्स परसेंट। अब यहाँ से सॉल्व कर दीजिए, एक जीरो डबल जीरो यहाँ से कंप्लीट, टू फिफ्टी टाइम्स में हो जाएगा, फिर सेवनटीन और ये टेन मल्टीप्लाई कर दीजिए, सत्रह छक दो तल से तो एक सौ दो हो जाएगा, सत्रह छक तो दो दस, सत्तर नमा तिरपन्ना से दस, एक सौ तिरसठ by ten, that means one sixty three point two zero. आप अगर चाहे तो ऐसा भी बना सकते हैं, पहले पंद्रह परसेंट का छूट फिर चार परसेंट का छूट, तो minus minus plus fifteen into four by hundred कितना हो जाएगा, माइनस नाइनटीन प्लस कितना हो जाएगा सिक्सटी बाई हंड्रेड, तो इसका मतलब हो गया पॉइंट सिक्स, तो minus nineteen plus zero point six तो कितना हो जाएगा माइनस एटीन पॉइंट फोर परसेंट का इसको डिस्काउंट मिलेगा। आप इससे भी डायरेक्ट बना सकते हैं कि माइनस एटीन पॉइंट फोर परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा दो सौ में, तो क्या हो जाएगा, तो देखिए ये हो जाएगा आपका टू हंड्रेड इंटू, अगर एटीन मिलता तो कितना होता, जल्दी से बोलिए एट्टी टू होता, लेकिन एटीन पॉइंट फोर मिल रहा है, ठीक है, एटीन पॉइंट फोर मिल रहा है तो क्या हो जाएगा eighty one point six by hundred, तो यहाँ से एक जीरो एक जीरो गायब, अब मल्टीप्लाई कर दीजिए कितना हो जाएगा सोलह दूनी बत्तीस और आठ दूनी सोलह, एक अंक के बाद पॉइंट आएगा तो एक सौ तिरसठ पॉइंट टू, इससे भी बना सकते हैं आप, ठीक है। फिर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, बोल रहा है दो वृत्त एक दूसरे को बाहर रूप से छूते हैं, इसका मतलब ये हो गया कि एक ऐसा है और एक ऐसा है, दोनों एक दूसरे को बाहर रूप से छूते हैं, यहाँ पर इसका सेंटर, यहाँ इसका सेंटर, ठीक है। उनके क्षेत्रफल का योग 130 पाई है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। उनके केंद्र के बीच की दूरी 14 सेंटीमीटर है, तो इसका मतलब इसके बीच की दूरी कितना है 14 सेंटीमीटर, तो ये R1 है और ये R2 है, इसका मतलब pi R1 square plus pi R2 square बराबर कितना रहेगा 130 पाई, पाई पाई कैंसिल हो जाएगा तो R1 square plus R2 square is equal to कितना हो गया 130। अब देखिए दोनों के बीच की दूरी कितना दिया हुआ है 14, तो इसका मतलब R1 plus R2 कितना हो जाएगा 14, ठीक है। तो बोल रहा है छोटे वृत्त की त्रिज्या ज्ञात करें, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो छोटे वृत्त की त्रिज्या क्या होगा, इसके लिए हम लोग देखें तो R1 square plus R two square अगर 130 हो रहा है तो क्या होगा, हिट एंड ट्रायल से अगर बना ले तो देखिए 121 अब प्लस नाइन थर्टी होगा, इसका मतलब ये 11 121 that means are one का वैल्यू 11 रहा होगा और are to का वैल्यू 3 रहा होगा, तो छोटे वृत्त की त्रिज्या क्या हो जाएगा, 3 सेंटीमीटर। ओके, क्लियर है। चलिए फिर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। बोल रहा है एक कक्षा में लड़कियों की संख्या, गर्ल्स की जो संख्या है लड़कों से संख्या से 20% अधिक है, तो गर्ल और बॉय का रेशियो देख लेते हैं। तो लड़कियों की संख्या क्या है, लड़कों की संख्या से 20% अधिक है। अगर लड़का 100 रहा होगा तो लड़की कितना रहा होगा, 120, रेशियो कितना हो जाएगा सिक्स इज टू फाइव। फिर बोल रहा है कि कक्षा में छात्रों की कुल संख्या 66 है, तो 6 5 11 हो गया, इसका मतलब गर्ल 66 रही होगी, बॉयज कितना रहा होगा, 6 आया था ना, 30 रहा होगा, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, 36 रहा होगा, 6 से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, 36 रहा होगा। बोला कि यदि कक्षा में 4 लड़कियां और आ जाए तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, 4 लड़कियां और आ जाए तो लड़कियों की संख्या 40 हो जाएगा, तो गर्ल कितना, बॉयज तो बॉयज 30 ही रहेगा, तो लड़के तथा लड़कियों के अनुपात क्या होगा, तो ये कितना गया फोर इज टू थ्री, ये किसका है, गर्ल इज टू बॉयज का, हमको चाहिए बॉयज इज टू गर्ल्स का, तो क्या हो जाएगा थ्री इज टू फोर। ओके, फिर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 7 को। बोल रहा है कि गलत वाट का उपयोग करके एक दुकानदार खरीदते समय 10% का लाभ कमाता है तथा बेचने पर भी 10% का लाभ कमाता है, तो उससे प्रतिशत लाभ में कितनी वृद्धि होगी। तो देखिए खरीदने में भी 10% और बेचने में भी 10%, तो ये बन जाएगा A plus B plus A B by hundred से, तो 10 प्लस 10 प्लस 10 गुना 10 बाई 100 कितना हो जाएगा 21%, तो आंसर हो गया हमारा ए। फिर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 8 को। बोल रहा है कि एक धनराशि 15% प्रति वर्ष के साधारण ब्याज पर कितने समय में स्वयं की 4 गुनी हो जाएगी, यानी कि ये x था तो ये कितना हो जाएगा 4x हो जाएगा, तो इसका मतलब SI कितना रहा होगा 3x, सिंपल इंटरेस्ट 3x रहा होगा। तो पूछ रहा है हम लोगों से कितने समय में, तो टाइम बराबर क्या होगा, ब्याज गुना 100 बटे मूलधन गुना समय बराबर ब्याज गुना 100 बटे मूलधन कितना है x गुना दर 15, सॉल्व कर देंगे, ये x x कैंसिल, ये 5 5 20 तो क्या हो जाएगा 20 ईयर्स हमारा आंसर हो जाएगा। फिर देखते हैं क्वेश्चन नंबर 9 क्या कह रहा है, वह राशि बताइए जो 2 वर्ष बाद 10% चक्रवृद्धि ब्याज पर 2420 रुपया हो जाएगी। तो देखिए 2 वर्ष के बाद जो है कुल कितना वृद्धि होगा ये हम लोग a plus B plus A B by hundred के फॉर्मूला से निकाल सकते हैं। तो 10% रेट ऑफ इंटरेस्ट है तो 10 प्लस 10 प्लस 100 बाय 100 हो जाएगा, ए इंटू बी करेंगे तो कितना जाएगा 21%, दैट मीन्स 21% का वृद्धि होना चाहिए।
एक हज़ार रुपये तो कभी होगा नहीं, ठीक है। अब देखिए चौबीस सौ बीस की बात करें तो चार हज़ार तो कभी होगा नहीं, चूंकि चौबीस सौ बीस ही होना चाहिए। आठ हज़ार कभी होगा नहीं, चूंकि चौबीस सौ बीस ही होना चाहिए, तो राशि तो कभी चार हज़ार आठ हज़ार हो नहीं सकता है। अब देखिए एक हज़ार क्यों नहीं होगा, क्योंकि एक हज़ार का इक्कीस परसेंट दो सौ दस ही होगा, तो ये बारह सौ दस होगा, तो ये दो दो हज़ार है, दो हज़ार का इक्कीस परसेंट चार सौ बीस, तो क्या बन जाएगा चौबीस सौ बीस, तो आंसर हमारा बी, ठीक है। फिर देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन, बोल रहा है कि एक एक स्कूल में चौदह सौ छात्र है, अच्छा उनमें पच्चीस परसेंट चश्मा लगाते हैं, मैं भी चश्मा लगाता हूँ, आप लोग को बता दें, ठीक है, लेकिन हम उस स्टूडेंट्स में से नहीं है जो सवाल में है। चलिए ये मजाक था। अब बोल रहा है कि एक स्कूल में चौदह सौ छात्र है, उनमें पच्चीस परसेंट चश्मा लगाते हैं और चश्मा लगाने लगाने वालों में दो बटे सेवन लड़के हैं। स्कूल में कितनी लड़कियां चश्मा लगाती, कोई प्रॉब्लम नहीं है, चौदह सौ छात्र है भाई, ठीक है, पच्चीस परसेंट चश्मा लगाते हैं, अच्छा तो चौदह सौ का पच्चीस परसेंट चश्मा लगाते हैं और चश्मा लगानों लगाने वालों में दो बटे सेवन लड़के हैं, इसमें से दो बटे सेवन लड़के हैं, तो लड़कियां कितना रहा होगा, निश्चित है कि तीन बटे चार रहा होगा, सॉरी तीन बटे सात रहा होगा। जब दो बटे सेवन लड़के हैं तो लड़कियां कितना रहा होगा, सॉरी फाइव बाय सेवन रहा होगा, तो यहाँ पर तीन बटे सेवन के जगह क्या हो जाएगा, फाइव बाय सेवन रहा होगा। आप सॉल्व कर दीजिए, एक जीरो एक जीरो कैंसिल, सेवन टू ज़ा कैंसिल, तो कितना हो जाएगा ढाई सौ। ओके चलिए आशा करते हैं कि आप लोगों को समझ में आएगा, तो समझ में आएगा तो एक बार लाइक जरूर कीजिएगा और सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। और मैं विश्वजीत कुमार आप लोगों को धन्यवाद करता हूँ। पढ़ते रहिए क्योंकि एग्ज़ाम बहुत <coughs> नज़दीक है आप लोगों का, जितना हो सके अच्छे से पढ़िए, ठीक है। चलिए पढ़ते रहिए, खुश रहिए, बाय बाय, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। बाय।